Welcome crypto users, एक नए शानदार Video में आप लोगों का स्वागत है। हमारे बहुत सारे सब्सक्राइबर हमसे पूछ रहे हैं कि सर शिबा में तो हमने इन्वेस्ट कर लिया है, शिबा के अलावा और कौन से मीम टोकन में हम इन्वेस्ट करें, लाइक floki और पेप में इन्वेस्ट करें या नहीं, और क्या हमें केवल शिबा में ही इन्वेस्ट करना चाहिए, है उसको किस टाइप से Crypto Portfolio को किस टाइप से डिज़ाइन करें। आज इस Video में एक डायरेक्शन आपको मैं बताऊंगा कि किस टाइप से आपको किस टाइप से आप अपने पोर्टफोलियो को मॉडिफाई कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। देखिए, किसी भी एक कहावत है पुरानी कि कभी भी एक टोकरी में सारे अंडे नहीं रखना चाहिए। अगर टोकरी गिर गई तो सारे अंडे फूट जाएंगे और हमारे हाथ में कुछ भी नहीं बचेगा। ये कहावत क्रिप्टो मार्केट पर, स्टॉक मार्केट पर भी लागू होती है। कई क्रिप्टो एक्सपर्ट राकेश झुनझुनवाला जी और वॉरेन बफेट ये हमेशा कहते आए हैं कि हम हमारे पोर्टफोलियो को मॉडिफाई करते हैं अलग-अलग टाइप से। तो कभी भी अगर एक क्रिप्टो में या एक स्टॉक में हम पूरा इन्वेस्टमेंट कर देते हैं और किसी कारण से अगर वो नहीं चल पाता है तो हमारा पूरा इन्वेस्टमेंट ख़त्म हो जाता है। वही अगर हमने क्रिप्टो करेंसी को मॉडिफाई किया है, अलग-अलग क्रिप्टो में इन्वेस्ट किया है, तो अगर एक क्रिप्टो करेंसी नहीं भी चल पाती है तो दूसरी उसकी भरपाई कर देती है। तो इस हिसाब से हमारा जो रिस्क है वो कम हो जाता है, रिटर्न भले ही बढ़ नहीं पाता है लेकिन कई बार बढ़ भी जाता है। <clears throat> तो आज मैं आपको बताऊंगा कि किस टाइप से आप अपने पोर्टफोलियो को मॉडिफाई कर सकते हैं, पोर्टफोलियो को डिज़ाइन कर सकते हैं और शिबा के अलावा कौन-कौन से कॉइन रखने चाहिए। एंड तक Video वॉच करना और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना इस टाइप के अपडेट्स पाने के लिए। देखिए, सबसे पहले हम बात कर रहे हैं शिबा की। शिबा से शुरुआत करते हैं। आपके पास सपोज दस हज़ार की कैपिटल हो, आपके पास सपोज एक लाख की कैपिटल हो, कितने भी कैपिटल हो, मैं यहाँ पर एक फिगर हम लेते हैं दस हज़ार की कैपिटल है या एक लाख की कैपिटल है। सबसे पहले तो उसे टेन पार्ट में डिवाइड करो। टेन पार्ट यानी दस हज़ार की कैपिटल है तो दस दस परसेंट यानी कि एक एक हज़ार रुपये दस भाग में तोड़ लो। अगर एक लाख की कैपिटल है तो उसको दस दस हज़ार में दस भागों में तोड़ लो। अब आप समझ जाओ, आपके पास जो भी कैपिटल है उसको टेन, टेन पार्ट में डिवाइड करो। उसके बाद आपको एक हिस्सा शिबा में लगाना है, ठीक है। हालांकि कोई क्रिप्टो एडवाइस नहीं है, पर्सनल एडवाइस है, आप अपने बिहाफ पर रिसर्च जरूर करें। लेकिन आपको इस टाइप से सबसे पहले शिबा में एक हिस्सा लगाना है। <clears throat> इसके बाद दूसरा हिस्सा आप floki और पेप जैसे कॉइन, बोंक जैसे कॉइन में लगा सकते हैं। यहाँ पर मैं पेप और floki में हमेशा floki को प्रेफर करूँगा क्योंकि floki का कुछ डेवलपमेंट प्लान है, एक टीम भी है, लेकिन पेप के साथ एक डेवलपमेंट प्लान नहीं दिखता है, ना ही टीम एक्टिव दिखती है। इसलिए पेप एक कम्युनिटी के द्वारा बढ़ने वाला टोकन है, तो मार्केट में कम्युनिटी जब चाहे तब गिरा भी देगी, व्हील्स जब चाहे तब उस कॉइन को गिरा सकती है। पे floki के साथ ऐसा नहीं है, तो floki दूसरे नंबर पर मैं प्रेफर करूँगा। इसके अलावा बोंक floki में थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं। तो इस टाइप से शिबा में अकेला इन्वेस्टमेंट मत करिए। पहले तो मीम टोकन में तीन चार मीम टोकन आपके पास होना चाहिए। एक शिबा हो गया, एक floki हो गया, इन दोनों को तो आप रखना ही रखना अपने पोर्टफोलियो में। फ्लो शिबा अगर करोड़पति नहीं बनाता तो floki तो ऑब्वियसली इस टाइप से बढ़ सकता है, ठीक है। अगली बात, यहाँ पर आपको ये देखना है कि एक नया टोकन, मीम टोकन आपको लेना चाहिए, जैसे डॉग वाईफाई करके है ना वो टो, टोकन, वो एक अच्छा टोकन है। अभी बो बोम करके टोकन आए, तो ऐसे कोई सा एक अच्छा टोकन आपको ले लेना है, उस हिसाब से भी आपको अपने को मॉडिफाई करना है। ये हो गई मीम टोकन की। अब हम आते हैं क्रिप्टो मार्केट में। तो क्रिप्टो मार्केट में अगर आपके पास कैपिटल है तो इसे अभी आपके पास एट हिस्सा बचा हुआ है, एट पार्ट बचा हुआ है, तो उसको किस टाइप से करना है, उसको इस टाइप से मॉडिफाई करना है कि आपके पास अच्छे अच्छे टॉप ट्वेंटी की क्रिप्टो करेंसी तलाशना है। ये कई Video मैंने बनाए हैं बेस्ट क्रिप्टो करेंसी इन्वेस्टमेंट के लिए, उन क्रिप्टो करेंसी में से आप कोई से भी चूज़ कर सकते हैं। तो Video देखिए चैनल पर, आपको मिल जाएंगे वो Video. उनमें से आप अच्छे अच्छे कॉइन यहाँ पर रख सकते हैं, लाइक bitcoin और ethereum में भी इन्वेस्ट करके रखिए, थोड़ा बहुत एक पार्ट इसमें भी होना चाहिए आपका। इसके अलावा क्योंकि ये एक ऐसी ब्लू चिप क्रिप्टो है जो बढ़ेगी ही बढ़ेगी, घटेगी नहीं, आपको लॉस नहीं देगी, प्रॉफिट ही देगी। इसके अलावा आप सोलाना जैसे कॉइन में, इसके अलावा कार्डेनो, एक्सआरपी आपका, इसके अलावा आपका चेन लिंक का एक अच्छा टोकन है, पॉलीगन matic, इस टाइप के कॉइन में से, लाइट कॉइन, इस टाइप के कॉइन में से आप कोई सा भी कॉइन रख सकते हैं जो आपको पसंद आए, ठीक है। तो इस टाइप से आप अपने पोर्टफोलियो को मॉडिफाई करेंगे तो जो टॉप ट्वेंटी की क्रिप्टो करेंसी है वो तो आपको एक फिक्स रिटर्न दे देगी, लाइक सिक्सटी परसेंट सेवेंटी परसेंट बढ़ा तो क्रिप्टो के bitcoin और ethereum के अनुसार वो आपको रिटर्न देगी। इसके अलावा जो शिबा जैसे टोकन है, जो मीम टोकन है, वो आपको ज़्यादा रिटर्न दे देंगे, क्योंकि इसके कंपैरिजन में ये ज़्यादा रिटर्न देते हैं और इसी हिसाब से ये बढ़ते भी हैं। तो ये एक बड़ी वजह हो जाएगी यहाँ से कि इस हिसाब से आप जाएंगे तो मार्केट में ज़्यादा रिटर्न पा सकते हैं और इस हिसाब से आपको एक अपना पोर्टफोलियो को मॉडिफाई करने का टाइम मिलेगा और आपका जो रिस्क है वो भी मैनेज रहेगा, साथ ही आपको रिटर्न भी अच्छे मिलने के एक्सपेक्टेशन है। इसके अलावा जो थोड़ी बहुत कैपिटल है उसको आप किस टाइप से डिवाइड करेंगे, उसको category wise, sector wise divide करिए। लाइक जैसे आपको अच्छे अच्छे सेक्टर तलाशने चाहिए, लाइक मीम टोकन एक अच्छा सेक्टर है। इसके अलावा आप देखेंगे तो यहाँ पर आ, गेमिंग और एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेक्टर अच्छे हैं, इसमें भी काफ़ी अच्छे रिटर्न मिलने के एक्सपेक्टेशन बन रहे हैं। तो इस टाइप के कॉइन में आप इन्वेस्ट करिए। एआई में फेज डॉट ए आई कॉइन अच्छा है, इसके अलावा गेमिंग में बहुत सारे टोकन हैं, तो इस टाइप के एक आध टोकन कैटेगरी आप ये भी ले सकते हैं जो अच्छे रिटर्न के साथ आपको भविष्य में काफ़ी बेहतर रिटर्न दे सकती है। इस हिसाब से अपने जो पोर्टफोलियो है उसको मॉडिफाई करिए। मीम टोकन आपको ज़्यादा रिटर्न दे देंगे और ये कम देंगे, इससे बैलेंस आपका एक अच्छा बनेगा, आप कभी भी Loss में नहीं रहोगे और हमेशा एक प्रॉफिटेबल क्रिप्टो ट्रेडर आप बन पाएंगे। और यही मैं अपने पोर्टफोलियो को मॉडिफाई इसी टाइप से करता हूँ। और हमेशा ध्यान रखिए, कभी भी जब मार्केट गिरता है ना उस बीच बाय करा करें, और जब मार्केट चढ़ता है ना उस बीच पैनिक मत होइए, थोड़ा सा रुक के रखिए, मार्केट को एक बार गिरने दीजिए, तब बाय करोगे तो ज़्यादा रिटर्न मिलेगा। ये बात जो समझ गए ना वो बेहतर रिटर्न यहाँ से पा सकते हैं। तो इसी आशा के साथ कि I hope यार आपने पूरी चीज़ें समझ ली होगी किस टाइप से आपको अपने पोर्टफोलियो को मॉडिफाई करना चाहिए। इसी टाइप से करेंगे, एक टोकरी में सब अंडे नहीं रखेंगे, है ना। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और Shiba Inu से रिलेटेड हर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। नमस्कार।